खबर भोपाल से है, जहाँ पूर्व सांसद Raghunandan Sharma ने ब्यूरोक्रेट्स पर बड़ा हमला बोला है और कहा है कि IAS का मतलब है इंडिया अड़ंगा सर्विस। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, चीन के ब्यूरोक्रेट काम को आगे बढ़ाते उन्होंने कहा। साथ ही आगे कहा कि भारत के ब्यूरोक्रेट काम को लंबित करते हैं। ब्यूरोक्रेट इस देश में अंग्रेजों के उत्तराधिकारी बनकर आए, भारत के लिए नहीं आए, इसलिए उसी तरह काम कर रहे हैं। तो पूर्व सांसद Raghunandan Sharma ने बयान दिया है, ब्यूरोक्रेट्स पर हमला बोला इस बयान के जरिए।
इस देश में अंग्रेजों के उत्तराधिकारी बनकर के काम कर रहे हैं। कभी उनको भारतीयों का प्रतिनिधि बनकर के प्रतिनिधियों के सलाहकार के रूप में या उनके काम को आगे बढ़ाने वाले के रूप में नहीं देखा गया। चीन में वहां के ब्यूरोक्रेट्स किसी काम को लंबित नहीं करते, बल्कि उस काम को या विकास के किसी भी मामले को गति देने का प्रयास करते हैं। लेकिन भारतवर्ष के ब्यूरोक्रेट्स काम को लंबित करने का ही प्रयास करते हैं। अड़ंगा सर्विस है। मैं तो ये कहता हूं कि IAS अर्थात इंडियन अड़ंगा सर्विस, विकास के कामों में, व्यक्तिगत कामों में, जनहित के कामों में अड़ंगा करके और वर्षों तक, महीनों तक उनको लंबित करना, यही एक काम यहाँ के प्रशासनिक अधिकारियों का तथाकथित ब्यूरोक्रेट्स का बचा है।